तो नेक्स्ट सेशन क्या है? एक्सरसाइज। अब इसको, अब टाइम आ गया कि इस सेशन में, यानी कि PHRASAL VERB के वीडियो नंबर सेवन में हम लोगों ने जो वीडियो नंबर सिक्स में जो देखा था, feel up to, get over with, go along with, go in for, look forward to, put up with, screw out of and talk down to, हमने इसके मीनिंग को पढ़ा, हमने समझा, हमने पिक्चर्स को देखा। अब इसे अप्लाई करेंगे, जो फिल इन द ब्लैंक्स है हम वो अप्लाई करेंगे कहाँ पे और किस टेंस में इसे हम अप्लाई कर सकते हैं। तो पार्ट नंबर सेवन स्टार्ट करते हैं हम लोग। Feel up to, get over with, go along with, go in for, look forward to, put up with, screw out of और टॉक डाउन टू हम लोगों ने वीडियो नंबर सिक्स में देख लिया, समझ लिया, इसे सेंटेंस में यूज करके सीख लिया। और इस, इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कैसे इसको अप्लाई करते हैं अलग अलग क्वेश्चंस में। इसके टेंस को आपको कंसिडर करना होगा किस टेंस में होगा। तो जो सेंटेंस आपको दिया है उसके कंटेक्स्ट को समझिए, उसमें कुछ ना कुछ क्लूज दिए रहेंगे या सेंटेंस का मीनिंग ऐसा होगा आप टेंस को समझ जाओगे। और वीडियो नंबर फोर या फाइव में हम लोगों ने cheer up, figure out, give back, pass away, put on, run into, show up और टेक ऑफ हमने किया था। तो ठीक है, तो इसको भी हम लोग आज क्या करेंगे, अलग अलग क्वेश्चंस को लेकर रिवीजन करेंगे। ठीक है, आप लोग आंसर करोगे, ट्राई करोगे। ठीक है, देखो, सो, ये आपके वर्ड्स हैं, आपको यहाँ पे लिस्ट दिया हुआ दिखाई दे रहा है, लिस्ट आपको दिया हुआ है और यहाँ पे क्वेश्चंस दिए गए हैं। सबसे पहला, ठीक है, और आपको बताना होगा आंसर क्या होगा। थैंक्स फॉर इनवाइटिंग मी, मुझे निमंत्रण देने के लिए शुक्रिया। बट अब देखो, मैंने कहा बट जो है ना कंजंक्शन है, ये सेंटेंस में क्या क्या पैदा करता है, कॉन्ट्राडिक्शन। इसका काम क्या है, कॉन्ट्रास्ट पैदा करना, कॉन्ट्रास्ट या कॉन्ट्राडिक्शन। इसका मतलब यह है, इसके पहले पॉजिटिव बोला है ना, थैंक्स फॉर इनवाइटिंग मी, तो इधर में क्या बोलेगा, नेगेटिव बोलेगा। देखो ऑलरेडी डोंट आए और डू है ना, और तुमको पता है कि डू के बाद, डस के बाद और डिड के बाद वर्ब किस फॉर्म में होता है, फर्स्ट फॉर्म में। डू हो, डज हो या डिड हो, ये जो स्पेशल तीन फ्रेजल ऑक्सिलरी वर्ब है, इनके बाद जो मेन वर्ब होगा उसे फर्स्ट फॉर्म में रखना है। ऑक्सिलरी वर्ब का काम होता है मेन वर्ब को एडिशनल मीनिंग देना, सेंस देना सेंटेंस में। ठीक है, thanks for inviting me but I don't dash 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 karaoke. Karaoke गाना गाना जो होता है, तो मैं आ, मुझे इनवाइट करने के लिए शुक्रिया, लेकिन कराओके करने के लिए मैं नहीं डैश। क्या फील नहीं हो रहा है, कॉन्फिडेंस फील नहीं हो रहा है, या मैं, मुझे आत्मविश्वास नहीं है कि मैं कराओके कर सकता हूं। ठीक है, तो कौन सा वर्ड कौन सा होगा, feel up to, go in for, क्या होगा यहां पे, फील अप टू था। Thanks for inviting me, Thanks for inviting me but I don't dash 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 karaoke. देखो यहाँ पे, यहाँ पे कराओके है, यहाँ पे phrasal verb है, थोड़ा ध्यान से देखो। अगर यहाँ पे मीनिंग होता कि मुझे कॉन्फिडेंस नहीं है, ठीक है, तो कराओके के पहले यहाँ पे कुछ होता, कुछ वर्ब्स वगैरह कुछ होता, लेकिन वो ये कहना चाहता है कि इन, आ, आ, मुझे इनवाइट करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, बट I don't, sir क्या मतलब होता, I don't like karaoke, इसलिए यहाँ पे क्या दिया हुआ है, डोंट। ध्यान से देखो, सेंटेंस पढ़ो दोबारा, thanks for inviting me but I don't like karaoke. तो यहाँ पे क्या होगा, I don't go in for karaoke. आप लोगों ने फर्स्ट आंसर क्या बोल दिया, फील अप टू। थोड़ा इसलिए एग्जाम में इसी कारण से हम लोग का पाँच छः नंबर चला जाता है बहुत हड़बड़ी में। जब आपका, जब आपका प्रिपरेशन अच्छा होता है तो ये डेंजरस भी होता है, आप ओवर कॉन्फिडेंस फील करते हो तो वहाँ क्या होती है, गलती हो जाती है। चीज़ों को पकड़ा करो, ये सब चीज़ क्या, but I don't, but thanks for inviting me but I don't like parties, I don't like singing songs, मुझे पसंद नहीं है। पसंद का मतलब क्या था, गो इन फॉर, ठीक है। गो इन फॉर का मतलब होता है जब कुछ पसंद करते हैं आप रेगुलरली करते हैं, तो यहाँ पर नेगेटिव दिया है, पसंद नहीं करते हैं, ठीक है। Next one, I couldn't, could दिया हुआ है तो इसके बाद जो वर्ब आएगा किस फॉर्म में आएगा, फर्स्ट फॉर्म में आएगा ना। So I couldn't dash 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 my husband smoking any longer, मेरे पति का सिगरेट पीना जो है अब मुझे डैश could not dash नहीं सकती। I told him, verb का second form, told him to choose, to के बाद क्या आता है, वर्ब की first form. I told him to choose between cigarettes और मी, मैंने उसको बोल दिया या तो मुझे चुनो और नहीं तो सिगरेट को चुनो। इसका मतलब मेरे पति का स्मोकिंग करना मुझे बिल्कुल बर्दाश्त नहीं है, पसंद नहीं है। क्या होगा, कौन सा वर्ड होगा, देखो पुट अप विथ, यस। और पता है ना पुट अप, पुट का तो तीनों हम सेम होता है, पुट पुट पुट, और कुड के बाद इसकी फर्स्ट फॉर्म ही आएगी, तो यहाँ हो जाएगा put up with. That means I couldn't tolerate my husband smoking any longer. I told him to choose between cigarettes और me. Next one, I am sorry, am present tense, I am sorry but I think, think verb का फर्स्ट फॉर्म, ये सब क्लूज है। I am sorry but I think your plan is a big mistake. देखो मुझे खेद है लेकिन तुमने जो योजना बनाई है ये तुम्हारी बहुत बड़ी भूल है। क्या है, बहुत बड़ी भूल है। एंड आई कांट, कैन है ना, कैन, कैन के बाद भी क्या है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आएगा। एंड आई कांट, और इसलिए मैं नहीं सकूँगा, डैश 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 इट। हाँ, what is the meaning go along with?
सहमत होना, एग्री होना या मानना। और यहाँ कैन है तो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म होगा, और एग्री होना कौन सा होता है? गो अलोंग विथ। तो यहाँ क्या हो जाएगा? गो अलोंग विथ। क्लियर? इस तरह देखो सेंटेंस को पढ़ के सेंटेंस में दिए गए जो ग्रामर है उसको समझना है उसके हिसाब से, क्योंकि देखो PHRASAL VERB में एक वर्ब है, है ना, बाकी क्या है? प्रीपोजिशन है। अगर टेंस चेंज होगा तो वर्ब का फॉर्म भी क्या होगा, गो से क्या हो जाएगा? वेंट हो जाएगा या गोइंग हो जाएगा, है ना। Next, even though Mister Watson is the richest man in town, even though मैंने ऐसा कि, ऐसा है, मैंने ऐसा कि, आ, मिस्टर वाटसन जो है वो शहर के सबसे अमीर आदमी है, इवन दो। अब देखो इवन दो जो है ना, ये भी कॉन्ट्रास्ट पैदा करेगा, क्योंकि पॉजिटिव बात बोला है ना, अमीर आदमी है तो अच्छी बात है। तो क्यों बोला है कि ऐसा कि वो अमीर आदमी है, बहुत अमीर आदमी है, ही नेवर डैश डैश पीपल। तो नॉर्मली ऐसा माना जाता है कि आदमी जब बहुत अमीर हो जाता है तो दूसरों को नीच समझने लगता है, लेकिन बोला है कि ऐसा कि वो इस टाउन के सबसे अमीर आदमी है, ही नेवर, वो लोगों के साथ कभी डैश नहीं करते। क्या नहीं करते? हाँ, लेकिन यहाँ पे ये ही है, ठीक है, और यहाँ पे इज है, प्रेजेंट टेंस है, और एक ऐसा बात बोला है जो एक फैक्ट है कि वो शहर के सबसे अमीर आदमी है, लेकिन वो किसी भी व्यक्ति के साथ गलत तरीके से बात नहीं करते, उसे नीचा दिखा के बात नहीं करते, यानी उनका हैबिट है, ये फैक्ट है ना, ये तो उन्होंने ऐसा किया, मतलब वो हमेशा ऐसे ही हैं। तो मैंने उस दिन क्या कहा था, जब भी कोई फैक्ट आप एक्सप्रेस करते हो, कोई किसी के बारे में कोई इन्फो देते हो, कोई फैक्ट आप एक्सप्रेस करते हो, तो हमेशा प्रेजेंट इनडेफिनिट टेंस में होता है, यानी वर्ब का फर्स्ट फॉर्म या वर्ब के साथ एस या ई एस। तो ही है, क्या लग जाएगा? टॉक्स। क्या है? टॉक्स है ना, यहाँ पे talk down to, so talks down to people. Got the idea? It's been, माने it has been, it has been, has यानी कि present tense, it has been only 2 weeks, और इस सिंस दिया हुआ है ना, सिंस और फोर देने से यहाँ पे हैज या हैव लगता है। It has been only 2 weeks since the tragedy, ये जो दुर्घटना घटी उसके केवल कितने हफ्ते हुए हैं? 2 हफ्ते हुए। एम लिया है, am present tense, I am sure do दिया है, तो डू के बाद क्या होगा? वर्ब का first form. I am sure they don't dash dash going to the party, क्या होगा? यस, मैंने नॉट फीलिंग दैट कॉन्फिडेंस, क्योंकि ट्रेजेडी के अभी कितने हफ्ते हुए हैं? 2 हफ्ते ही हुए हैं, इसलिए वो पार्टी में जाने के लिए कॉन्फिडेंस फील नहीं कर रहे। और डू है तो क्या होगा? फील।
feel up to, है ना। So I am sure they don't feel up to going to the party. बोलो यहाँ तक क्लियर है कि नहीं है? क्लियर है, ठीक है, सब क्लियर है। चलो आगे देखते हैं। अब देखो, इफ दैट क्रूक, मतलब वो बदमाश, इफ दैट क्रूक थिंक्स, यदि वो बदमाश सोचता है कि he is going to dash me dash dash five hundred dollar, he is crazy. अगर वो बदमाश ये सोचता है कि वो मेरे पाँच सौ डॉलर मुझसे लूट लेगा, तो वो क्या है, एक पागल है। लूट लेना, और लूट लेना को PHRASAL VERB में क्या बोलते हैं? स्क्रू, है ना। और देखो यहाँ पे ही है, टू है, टू के बाद क्या आएगा? वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, तो क्या होगा? स्क्रू होगा। स्क्रू किसको? मी आउट ऑफ, क्या ले लिया मेरे से? फाइव डॉलर। तो एक पागल है अगर वो ऐसा सोचता है तो। The whole family is going to be here, the whole family is होता है तो शॉर्ट में ई लिखते हैं, apostrophe S. The whole family is going to be here for Thanksgiving. जो थैंक्सगिविंग का जो त्यौहार होता है क्रिश्चियन वगैरह में, उसके लिए सारा परिवार जो है इकट्ठा हो रहा है। And mom is really dash dash it, और मॉम जो है क्या होगा, यहाँ पे इज गोइंग है तो यहाँ भी क्या होगा, looking, looking forward to it. It मतलब जो थैंक्सगिविंग जो फैमिली आ रही है एक जगह पे, इस, इसको लेके काफी वो क्या है, एक्साइटेड है। लुकिंग फॉरवर्ड में कहा था to feel excited for something going to be happen in future. I volunteered, verb का सेकेंड फॉर्म। अगर वॉलंटियर्ड के पहले हैज होता, हैव होता, हैड होता तो बोलती है थर्ड फॉर्म में है, तो कुछ भी नहीं है, सिर्फ प्लेन एक वर्ब है और डी लगा है, यानी कि सेकंड फॉर्म में है, past indefinite tense. I volunteered to के बाद क्या होगा, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, इसे कहते हैं infinitive verb. I volunteered to give my speech first, मैंने खुद ही अपना स्पीच देने के लिए मैं आगे आया। जस्ट सो आई कुड, कुड है तो कुड के बाद क्या होगा, वर्ब की first form. So I could dash it dash. Question number 8 क्या होगा, मतलब मैंने कहा भाई नहीं मेरा स्पीच पहले ले लो, मतलब यानी कि मैं चाहता था कि भाई बाद में मेरा स्पीच ना हो, मैं चाहता हूं कि ये अभी ही मुझे इससे छुटकारा मिल जाए, तो पहले मैं ही जाके भाषण दे दूंगा। तो क्या हो जाएगा, get, get it over with. इसका मतलब होता है टू गेट रिड ऑफ, है कि नहीं। तो यहाँ पे इसका क्या है, यहाँ पे ये रहा गेट ओवर विथ। तो गेट ओवर विथ का मतलब होता है किसी चीज से जल्दी छुटकारा पा लेना, ठीक है ना। नेक्स्ट, इवन इफ यू, ऐसा कि तुम, डू है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, Even if you don't, देखो डू है इसलिए लाइक है, डज हो तो तभी लाइक होता, यहाँ पे अगर ही होता तो डज होता रहा, ठीक है ना, और पास्ट टेंस होगा तो डिड होता रहा। ये हमेशा सेम रहता है क्योंकि डू डज डिड के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, है ना। डू हो, डज हो या फिर डिड हो, क्या आएगी वर्ब की first form. Even if you don't like the rules, ऐसा कि तुम्हें रूल पसंद नहीं भी है, फिर भी you have to dash dash them. तो क्या होगा, आपको पालन करना पड़ेगा, आपको ओबे करना पड़ेगा, भले आपको उसको रूल पसंद नहीं हो, है ना। तो क्या होगा, गो अलोंग विथ। और देखो यहाँ टू है, टू के बाद क्या होगा, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। तो कौन सा था यहाँ पे, ये रहा go along with, means to obey a rule, किसी आज्ञा का पालन करना। बोलो क्लियर हो गया? चलो आगे बढ़े इसका, ठीक है। अब ये है रिवीजन। हम लोगों ने build up, come off, doze off, fall for, give in, iron out, pull through और थ्रो अप किया था। What is the meaning of build up? To get accumulated, एक जगह कोई चीज जमा हो जाना, मड, कीचड़, कुछ भी। Come off, detach, to remove, बाहर आ जाना। टू बी सक्सेसफुल, बहुत कुछ मीनिंग है। Doze off, to have a short sleep, थोड़े समय के लिए सो जाना। Fall for, to be deceived, धोखा खा जाना, ठीक है। गिव इन, टू एग्री और टू यील्ड, किसी के सामने झुक जाना उसकी मांगों के लिए। Iron out, to find a way to solve a problem और difficulty. Pull through, to get recover from an illness, बीमारी से ठीक हो जाना। And throw up, to vomit और to, uh, do something by which you, you know, spread some dust और फायर इन द एयर, है ना, आग में कुछ फैला देना या धूल झाड़ देना, कुछ भी एक, है ना। नाउ अब आपको इसका आंसर करना है, ठीक है। चलो, Miguel told me, told verb की सेकंड फॉर्म, did, did की, डू की second form, past tense. Miguel told me that he, that he, Miguel told me he didn't steal my TV. Miguel ने मुझसे कहा उसने मेरा टीवी नहीं चुराया। But I didn't dash dash his lies, लेकिन उसने जो झूठ बोला मैं उसके झूठ में नहीं फंसा, मैंने उस झूठ को नहीं माना। क्या होगा? उसने कहा था फेल फॉर, यहाँ डिड है, डिड के बाद क्या होगा, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, यानी कि फॉल फॉर, यानी मैं उसके झूठे बातों पे नहीं आया। समझ में आ गया बात?
I told, told क्या होता है? टेल का second form. I told the doctor, मैंने डॉक्टर से कहा, दैट आई वोमिटेड, मतलब थ्रू अप, उसी का मतलब होता है ना vomit. That I vomited two times, मैं मेरे कल दो बार अब मुझे उल्टी हुई है, और यस्टरडे दिया है इसलिए यहाँ पास्ट टेंस ही होगा, वर्ब की सेकंड फॉर्म ही होगी। एंड she said, से का second form, first form second form, और उसने कहा that if I dash dash twice I should not go to work. क्या होगा? कह रहा है कि अगर मैंने दो बार उल्टी की है तो मुझे काम पे नहीं जाना चाहिए, है कि नहीं? तो क्या होगा? देखो यह सेड है और यहाँ पे सिर्फ सब्जेक्ट है और पूरा ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर जो है V two V two V two यानी पास्ट इंडिफिनिट टेंस है। तो ये भी जो बात कही कि भाई तुमने कल अगर दो बार उल्टी की थी तो अब मत जाओ, है कि नहीं? तो यहाँ भी क्या होगा? पास्ट टेंस होगा और यहाँ सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट के बाद क्या होगा? वर्ब की सेकंड फॉर्म, तो थ्रो का क्या होगा? Threw. Threw up twice I should not go, should के बाद वर्ब की first form, I should not go to work. Should का इस्तेमाल, शुड का इस्तेमाल कहाँ करते हैं? एडवाइस देने के लिए। क्या देने के लिए? एडवाइस या सजेशन देने के लिए। गॉट माई पॉइंट? ठीक है। After a few weeks, after a few weeks, कुछ हफ्ते के बाद, the gold on this cheap jewellery, gold on this cheap, सस्ती, सस्ता गहने के ऊपर जो क्या था, सोना था, स्टार्ट्स टू डैश, वो क्या होने आ गया, निकलने शुरू हो गया। तो क्या होगा, टू के बाद क्या होगी, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म क्या हो जाएगा, कम ऑफ। कहाँ है, ये रहा कम ऑफ, ये वाला। तो कम ऑफ का मतलब होता है जब कोई चीज अपने आप किसी सरफेस से या आपकी बॉडी से बाहर निकलना शुरू हो जाती है। लाइक, अ, ठंडे महीने में क्या होता है, स्किन बाहर आता है ना, जो पपड़ी वगैरह वो बाहर आता है, कम ऑफ। अब थोड़ा ना खुद से उसको नोच दिया है, अपने आप बाहर आ जाता है। खुद से करेंगे तो क्या होगा, टेक ऑफ। अपने आप होगा तो क्या होगा, come off. My son kept, keep का second form, my son kept asking me to buy him a new bicycle. मेरा बेटा हमेशा बाइसाइकिल खरीदने के लिए बोलते रहता है, बोलते रहता है, क्या करता है, बोलते रहता है। एंड आई फाइनली डैश, और अंत में मैं हार गया, मैंने उसकी बात मान ली। अब पीजीएस क्या है, वर्ब की सेकंड फॉर्म, वर्ब की सेकंड फॉर्म पास्ट टेंस, तो क्या होगा यहाँ पे, गेव इन, मतलब एग्रीड या यील्ड, सरेंडर कर दिया भाई, ठीक है भाई तुम्हारा मैं साइकिल खरीद दूंगा। आगे देखें, आगे है, we still have to dash some bugs dash before we can switch over to the new system. Question number 5। देखो ये क्या होता है बग्स, आ, हम लोग के लिए तो खटमल बोलते हैं, पर बग्स जो कंप्यूटर में होता है एक वायरस जैसा होता है जो कंप्यूटर के सिस्टम को खराब करके हमारे लिए प्रॉब्लम क्रिएट करता है। तो कह रहा है before we can, can verb का first form, can switch over to the new system. Switch over भी क्या है, phrasal verb है, दूसरी चीज को स्टार्ट करना, ठीक है। तो, अ, इससे पहले कि हम लोग नए सिस्टम की तरफ जाए, सबसे पहले हमें जो बग्स है यानी कि जो प्रॉब्लम्स है इसका सॉल्यूशन निकालना होगा। और यहाँ पे टू है तो क्या होगा, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, किसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकालना क्या बोलते हैं, iron, iron some bugs out, because these are the problem and you have to iron it out. Got the point? Next, after Betty's temperature got, देखो गॉट है वर्ब की second form, after Betty's temperature got up to 105 degree, जब बेटी का तापमान 105 डिग्री पहुंच गया, वी स्टार्टेड, वर्ब की second form, we started to think she might not dash dash, तो हमें, हमने, हम ऐसा सोचने पे लग गए कि वो शायद डैश नहीं होगी, मतलब रिकवर नहीं होगी। बीमारी की बात है, बीमारी से रिकवर नहीं होगी ऐसा लग रहा है। और देखो यहाँ माइट है, माइट किसका पास्ट टेंस होता है, मे का। ये मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब है, मैंने कहा था ना will, would, can, could, shall, should, may, might, इनके बाद वर्ब हमेशा क्या होता है, फर्स्ट फॉर्म में। तो यहाँ माइट लग चुका है, तो वर्ब क्या होगा, पुल थ्रू। पुल्ड मत कर देना, यहाँ पास्ट टेंस तुमने देखा बोल के यहाँ पुल्ड मत कर देना। अगर माइट नहीं होता तो क्या होगा, शी पुल्ड थ्रू, वो ठीक हो जाएगी, रिकवर्ड हो जाएगी। लेकिन ऑलरेडी माइट दे दिया है, माइट के बाद तुमको वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज करना, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। जब नेक्स्ट क्विज करेंगे, क्वेश्चन देंगे, तो यही सब तुमको ध्यान रखना है। The meeting was so boring, meeting क्या था, बहुत ज्यादा क्या था, बोरिंग था। अब बोरिंग था इसलिए दैट आई डैश कौन सा होगा, डोज अप, लेकिन इसका सही फॉर्म को यूज करना है। और देखो वाज है वर्ब की सेकेंड फॉर्म, तो डोज का सेकेंड फॉर्म क्या हो जाएगा, डोज्ड ऑफ। अब यहां डोज्ड ऑफ होगा कैसे मालूम चला, इससे। Always whenever you are appearing for any kind of examination and you stuck into some problem, in between a problem, आपका सेंटेंस में ही आपका आंसर है। The solution is in the problem, जो प्रॉब्लम है उसी में सॉल्यूशन है और कहीं नहीं मिलेगा। तो याद रखो जो कॉन्टेक्स्ट है, सेंटेंस का जो कॉन्टेक्स्ट है, ग्रामर अगर पढ़ना है और ग्रामर को लाइफ टाइम अच्छे से समझना है तो जो कॉन्टेक्स्ट है ना उसको ठीक से समझिए, आपको आंसर मिलेगा।
और इसके लिए रेगुलर स्टडीज में रहना है आपको, regular. And the last question इस सेशन का, लैरी वाज, और ये अभी से हैबिट जो मैं गोल कर रहा हूं ना, ये आपकी हैबिट कर रहा हूं, लेकिन मैं और एग्जाम तक ऐसा हैबिट बन जाएगा कि जैसा मैं फॉलो कर रहा हूं वैसा ही फॉलो करोगे। Larry was very sick, Larry बहुत बीमार था, ठीक है, क्या था, बीमार था। The doctor says, says verb का फर्स्ट फॉर्म प्लस एस और E S, present indefinite tense. Doctor कहते हैं he must dash dash his strength, कि वह अपने स्ट्रेंथ को माने ताकत को before he can go back to work, काम पे जाने से पहले उसकी अपनी ताकत को बढ़ानी होगी, ताकत को इकट्ठा करना होगा धीरे धीरे। तो ये क्या कह रहे हैं, तो ये हो जाएगा हमारा बिल्डअप, ठीक है। और यहाँ पे मस्ट है, यह हो जाएगा बिल्ड अप, बिल्ड्स नहीं होगा, पीछे मस्ट है ना, मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब है, तो कैसे देंगे वर्ब, यहाँ क्या होगा, फर्स्ट फॉर्म में होगा, ठीक है। तो ये था हम लोग का जो हमने प्रीवियस 4 या 5 नंबर वीडियो में जो आपका अवेलेबल है यूट्यूब पे, वहाँ हमने जो ये वर्ड्स करे थे। हम हर वीडियो में नए वर्ड्स को सीखेंगे, नए PHRASAL VERB को, PHRASAL VERB को सीखेंगे। उसके अगले वीडियो में, पिछले वीडियो में जो हमने PHRASAL VERB सीखा है उसको हम लोग रिवीजन करेंगे, और उसके पिछले वाले वीडियो में हमने जो PHRASAL VERB कर रखा था उसको यहाँ रिवीजन भी करेंगे, ताकि आपका प्रिपरेशन ऑटोमेटिकली हो जाए, सब कुछ आपके ऊपर डिपेंड ना हो। मैं यहाँ पे आपको नया नया PHRASAL VERB, नया वर्ड, नया वोकैब भी सिखाऊंगा, और जो पिछला सिखा दिया है उसको रिवीजन करने का सारे अरेंजमेंट मैं लेके आऊंगा, सारे जो अरेंजमेंट है मैं लेके आऊंगा, ताकि आपका रिवीजन सारा यहाँ पे हो जाए। बस आपको ये फॉलो करना है। गॉट द आइडिया? ठीक है। तो इसके बाद ये, ये था वीडियो नंबर 7, ठीक है। इसके बाद आएगा वीडियो नंबर 8, उसमें हम देखेंगे कि हम लोग अगला PHRASAL VERB क्या है, ठीक है। Thank you.
The first step towards achieving your dreams is having the right coach. Get the best education with Kaabil Academy and make your SBIP or an SSC CGL dreams come true. Download the app now.